नमस्कार बच्चों, आप सबका हिंदी की कक्षा में स्वागत है। बच्चों, देखते हैं आज का सुविचार। पेड़ की शाखा पर बैठा पक्षी कभी भी डाल हिलने से नहीं घबराता, क्योंकि पंछी डाली पर नहीं, अपने पंखों पर भरोसा करता है। बच्चों, आपको इस चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है? बेंच पर बच्चे बैठे हैं, पशु पक्षी दिखाई दे रहे हैं, बड़े बड़े पेड़ दिखाई दे रहे हैं। बच्चों, आपको शहरों में ये सब कहाँ दिखाई देता है? सही कहा, बगीचे में। तो बच्चों, ऐसे ही एक बगीचे में रहने वाले पक्षी अपने घोंसले बचाने के लिए क्या-क्या करते हैं और अपनी परेशानियों को कैसे दूर करते हैं, वो हम इस पाठ में देखने वाले हैं, जिसका नाम है दिल्ली की बुलबुल। टिंग, ललो बुलबुल ने जमाई लेते हुए सोचा, इतनी रात को व्हाट्सएप पर किसका मैसेज है? उसकी छोटी बहन चिन्नों के यहाँ क्या हो गया? चिंतित होते हुए मोबाइल देखा तो उसकी भांजियों क्वीटी व स्वीटी ने लिखा था, मौसी दस तारीख को स्कूल बंद हो रहे हैं और हम एक महीने के लिए दिल्ली आ रहे हैं। ललो बुलबुल की जो छोटी बहन चिन्नों की जो बेटियां थी, स्वीटी और क्वीटी ने व्हाट्सएप पर बुलबुल मौसी को मैसेज लिखा था कि 10 तारीख से उन्हें छुट्टियां मिलने वाली है और वो सब एक महीने के लिए बुलबुल मौसी के यहाँ दिल्ली आ रहे हैं। पिछले वर्ष बच्चों को लल्लो ने इंडिया गेट, लाल किला, जामा मस्जिद व राजघाट दिखाकर वहां का इतिहास बताया था। बच्चों को मजा भी आया था और घूमने के बहाने अपने इतिहास और विरासत की जानकारी भी हो गई थी। विरासत यानी इनहेरिटेंस, जिसे उत्तराधिकार भी कहा जाता है। पर आज तो लल्लो की नींद उड़ गई थी। जिस बगीचे की पेड़ पर उसका घोंसला था, वहां बहुत तेजी से पेड़ काटे जा रहे थे। सुना था किसी ने गलत तरीके से वहां कॉम्प्लेक्स का नक्शा पास करा लिया था। पिछले कई दिनों से लल्लो व उसका परिवार आसपास पेड़ों की तलाश कर रहा था, नया घोंसला कहाँ बनाए।
पिछले वर्ष दिल्ली में स्थित लाल किला, इंडिया गेट, जामा मस्जिद और राजघाट बुलबुल मौसी ने उन्हें दिखाया था और उसका इतिहास भी बताया था। बच्चों को घूमने को भी मिला और अपने इतिहास और विरासत की जानकारी भी उन्हें मिल गई थी। पर लल्लो बुलबुल की आज तो नींद उड़ गई थी, क्योंकि जिस बगीचे के पेड़ पर उसका घोंसला था, वहाँ तेज़ी से पेड़ काटे जा रहे थे, क्योंकि उस जगह पर गलत तरीके से शॉपिंग कॉम्प्लेक्स का नक्शा पास करा लिया गया था। इसलिए लल्लो और उसका परिवार नया घोंसला बनाने के लिए नए पेड़ की तलाश कर रहे थे। बढ़ते हुए मकानों के कारण अब जिन पेड़ों पर घोंसले बन गए थे, जिन पेड़ों पर सुरक्षा हेतु बहुत पत्ते नहीं थे या शाखाएँ ऐसी थी जिन पर घोंसले नहीं बन सकते थे, अब वे ही बाकी थे। लल्लो बुलबुल घोंसला बनाने के लिए नए पेड़ की खोज कर रही थी, पर बढ़ते मकानों के कारण कई पक्षियों ने पहले से ही पेड़ों पर घोंसले बनाए थे। सुरक्षा हेतु जिन पेड़ों पर पत्ते नहीं होते, उस पेड़ पर पक्षी अपना घोंसला नहीं बनाते। और कई पेड़ों की शाखाएँ भी ऐसी थी कि जहाँ पर पक्षी जो है वो सुरक्षा हेतु अपना घोंसला बनाना उचित नहीं मानते, तो ऐसे ही पेड़ बचे हुए थे। सूर्यास्त के बाद बगीचे के पक्षियों ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई थी। कोयल, तोते, मैना, गुलगुचिया, गौरैया, फुलसुंगी, कौवे आदि सब एकत्र हुए। बड़े चिंतित थे और बच्चे समस्याओं से अनभिन्न अनभिन्न यानी जानकारी न होना, पेड़ों में छुपन छुपाई खेल रहे थे। सूर्यास्त होने के समय यानी शाम के समय बगीचे के जो सारे पक्षी थे उन्होंने एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई थी और उस मीटिंग में सभी पक्षी जो थे वो इकट्ठा हुए थे। वे बड़े चिंतित थे कि अपना नया घोंसला कहाँ बनाया जाए, पर उनके जो बच्चे थे उनको इस परेशानी के बारे में कुछ नहीं पता था और वे सब पेड़ों में छुपन छुपाई का खेल खेल रहे थे। टुकू कबूतर ने कहा कि हमारी तरह मकानों की खिड़कियों और छज्जों पर घोंसला बना लो। अगर इंसान हम सबके पेड़ काट कर बिल्डिंग बना रहा है तो हमारा भी उनके मकानों पर अधिकार है। आखिर हम सब कहाँ जाए? कल्लो कोयल बोली, तुम कबूतर निडर हो, पर हमें तो इंसानों के पास जाने से डर लगता है। गौरैया और बाकी चिड़ियों ने सहमति में सिर हिलाया। बच्चों, आप इस चित्र में देख रहे हैं कि कैसे इंसान जो है वो बिल्डिंग बनाने के लिए, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए कैसे पेड़ काट रहे हैं। तो पेड़ काटने की वजह से ये जो सारे पक्षी है वो बहुत परेशान है कि अपना नया घोंसला कहाँ बनाए। तो उनके अपने वंश के बारे में भी चिंता है कि उनके बच्चे जो है वो कहाँ बड़े होंगे, वो कहाँ अंडे देंगे। तो इन सारी परेशानियों में ये सारे पक्षी है। बच्चों, आपने देखा होगा कि कबूतर जो है वो अपना घोंसला पेड़ों पर नहीं बल्कि इंसानों की मकान, खिड़कियां या टेरेस पर घोंसला बनाते हैं। तो यहाँ पर जो टुकू कबूतर है तो वो क्या कहता है कि हमारी तरह आप भी इंसानों के खिड़कियों, मकानों और छज्जों पर घोंसला बना लो। अगर इंसान बिल्डिंग बनाने के लिए पेड़ काटता है तो हमारा भी उनके मकानों पर अधिकार है। आखिर हम सब कहाँ जाए? कल्लो कोयल बोली कि तुम कबूतर तो बहुत निडर होते हो। निडर यानी जो किसी से नहीं डरता उसे कहा जाता है निडर। पर हम सबको तो इंसानों के पास जाने में भी डर लगता है। कजरी मैना बोली, हम अंडे कहाँ देंगे? हम सबके बच्चे कहाँ बड़े होंगे? ऐसे तो हम सबका वंश समाप्त हो जाएगा। चतुर कौवा जो शांति से सबकी बातें सुन रहा था, बोला, अगर पक्षी समाप्त हो गए तो मनुष्य भी अंततः समाप्त हो जाएगा। सृष्टि में सबकी भूमिका है। हम एक दूसरे के बिना कुछ नहीं। मनुष्य स्वार्थी है। अगर उसको समझ में आ गया कि यह बगीचा उसके फायदे का है तो वह जरूर कुछ करेगा। तो देखा बच्चों, हम सब एक दूसरे पर निर्भर है। पशु पक्षियों को भी पता है कि मनुष्य एक स्वार्थी प्राणी है। मनुष्य अपना फायदा हमेशा देखता रहता है। अगर मनुष्य को पता चला कि यह बगीचा उसके फायदे का है तो वो जरूर कुछ ना कुछ करेगा। छुटकी गौरैया बोली, बगीचे में आसपास के सब नानी, दादा, दादी रोज टहलते हैं। घंटों एक दूसरे के साथ बेंच पर बैठते हैं। हमें रोटी भी खिलाते हैं। फुलसुंगी बोली, बगीचे के बीच की खाली जगह में बच्चे दौड़ते हैं, क्रिकेट और बैडमिंटन खेलते हैं। आजकल जो बच्चे खेलते नहीं हैं वे गेंद की तरह मोटे होते जा रहे हैं। वीना नानी कह रही थी, पिज्जा, बर्गर और कोल्ड ड्रिंक से ही उनका नाती गोल मटोल और सुस्त हो गया है, पढ़ता भी नहीं है। इस तरह बच्चे गोल मटोल हो जाते हैं जो कि जंक फूड खाते हैं।
तो देखा बच्चों कि बगीचे में हम सब कई सारे खेल खेलते हैं। खेलने से हमारा व्यायाम होता है और व्यायाम के कारण हमारा शरीर तंदुरुस्त और फुर्तीला रहता है। जो बच्चे खेलते नहीं, बैठकर सिर्फ़ खाते रहते हैं और कोल्ड ड्रिंक्स पीते रहते हैं तो ऐसे बच्चे जो है वो बॉल की तरह मोटे हो जाते हैं, सुस्त हो जाते हैं और उनका मन किसी काम में भी नहीं लगता और ना ही पढ़ाई में लगता है। तो बच्चों, आप सभी को मोटा बनना है या तंदुरुस्त बनना है? तो आप सबको तंदुरुस्त बनने के लिए खेलना चाहिए और व्यायाम करना चाहिए। मिट्ठू तोता बोला, मुद्दे पर आओ, करना क्या है? कौवा बोला, रचना दीदी आरटीआई में सूचना मांगती है। आरटीआई का मतलब होता है राइट टू इंफॉर्मेशन, यानी सूचना का अधिकार। ये कानून हमारे देश में 2005 को लागू हुआ। हर भारतीय नागरिक को संविधान द्वारा एक हक दिया गया है। वो किसी सरकारी विभाग या डिपार्टमेंट के द्वारा जानकारी मांग सकता है और उस सरकारी विभाग को उस आरटीआई एप्लीकेशन का जवाब जो है वो तीस दिनों में देना होता है। ये जो एक्ट है वो भ्रष्टाचार के खिलाफ एक बहुत ही काम आने वाला अधिनियम है। तो बच्चों, आप सरकार से कोई भी सवाल पूछकर सूचना ले सकते हैं। आप सरकार से किसी भी दस्तावेज़ की जाँच कर सकते हैं। आप किसी भी कामकाज का निरीक्षण कर सकते हैं। तो आरटीआई जो एक्ट है, वो हम सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और हम सभी को उसका लाभ भी उठाना चाहिए। तो रचना दीदी जो थी, वो आरटीआई में सूचना मांगेगी, उनसे ही मदद मिल सकेगी। अगली सुबह रचना दीदी जब छत पर चिड़ियों को दाना डालने गई तो अवाक रह गई। अवाक रह गई यानी चकित रह जाना, हक्का बक्का रह जाना। मुंडेर पर छत के कोने में कपड़ों की रस्सी पर सब अलग अलग तरह की चिड़ियों के झुंड बैठे थे। इतने पक्षी तो कभी उनकी छत पर नहीं आते थे। हर तरह की चिड़ियों का झुंड अपने साथ एक घोंसला लाया था। सब पक्षी चुप थे, मानो कुछ कहना चाह रहे हो। फिर चतुर कौवे ने एक छोटे से घोंसले को मुँह में लेकर दीदी के पैरों के पास धीमे से रख दिया। आप इस चित्र में देख सकते हैं कि ये जो कौवा था उसने अपने मुँह में ये घोंसला लाकर दीदी के पैरों के पास धीरे से रख दिया और ये सारे जो पक्षी है वो रचना दीदी से जैसे कि कुछ कहना चाह रहे हैं कि दीदी हम सबके घोंसले बचाओ, इस बगीचे को बचाओ।
अखबार में खबर छपी थी, मॉल का गलत नक्शा पास करने वाले लोगों को सजा। उस कॉलोनी के बगीचे का आनंद वहाँ रहने वाले सभी लोग उठा सकेंगे। लल्लो बुलबुल प्रसन्न थी। रहने वालों में बगीचे के सभी पक्षी और गिलो गिलहरी का भी परिवार था। तो देखा बच्चों कि पक्षियों ने रचना दीदी की मदद से अपना बगीचा जो था उसे बचाया था। जो गलत तरीके से नक्शा पास करने वाले जो लोग थे उन्हें भी सजा मिल गई थी। उस बगीचे का आनंद उठाने वाले वहाँ के लोग भी बहुत खुश थे। बगीचे में रहने वाले सारे पक्षी, गिलहरी, वे सभी बहुत ही प्रसन्न थे क्योंकि वे सभी अपने ही घोंसलों में रहने वाले थे। तो देखा बच्चों कि हमने इस पाठ से क्या सीखा कि हमें पेड़ पौधे नहीं काटने चाहिए। अगर हमने किसी कारणवश पेड़ पौधे काटे तो उसके बदले हमें ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। पेड़ लगाओ, पेड़ बचाओ। धन्यवाद बच्चों।